नहीं नहीं ब्रह्म नहीं है ये स्वयम इंद्रदेव ने वर्दान दिया था मैं पुना कहता हूँ महाराज के राजधवन के उपर वर्शा हो मेरे विश्वास कीजिए महाराज मैं सत्य कह रहा हूँ यदि आपका कहा सत्य है तो यहाँ वर्शा क्यों नहीं हुई अवश्य मुझसे ही कोई भूल हुई है कितने अहंकार से यहाँ आये थे अब लज्जित होकर जाएंगे सुपकार महोदे ये तो सत्य है मेरा अंकार ही मेरा दोश है जिसके लिए प्रभू मुझे दंडिक कर रहे है सैनी को बंदी बना लो इन सुपकार जी को हे प्रभू जगरनाथ जी मुझे ख्शमा कर दीजिए आपके क्रिपा स्वरूप मुझे ये वर्दान मिला और फिर भी मैंने अहंकार किया मुझे ख्शमा दान दे कर मेरी लाज बचा लीजिए मुझे एहंकारी के लिए ना सही अपने अन्य भक्तों के लिए ही इस छेत्र का सूखा दूर कर दे प्रभू हर क्रिपा करके यहाँ वर्षा करवा दीजिए जय श्री जगन्ना हे महान सूखकार जी अब इस संपूर्ण अकाल पिडित शेत्र में भी वर्षा करवा दीजिए विशेश रूप से वहाँ जहां मंदिर के लिए अन और वनस्पति उत्पन होती है तो संपूर्ण अकाल पिडित शेत्र में वर्षा करने के प्रिपा कीजिए अनन दाग्या प्रणाम देवराज प्रणाम देवराज देवरिशी आपने सत्ति का था रभू के महाभोग को चक कर ऐसा लगता है जैसे स्वायम प्रभू मिल गया हूं दन्यवाद देवराज आज आपी के कारण जगन्ना जी पूरी के स्थान में वर्षा हुई दन्यवाद तो मुझे आपका करना चाहिए तो कि आप ही ने मुझे उसके लिए प्रयरिप किया और साथे कहूं तो मैं वहाँ वर्षा करने के आशाय से कादा पी नहीं किया तब तो ये प्रभू की लीला है प्रभु की लीला से पुरी शेत्र में वर्षा हुई और शीग्र अकाल समाप्त हो गया और मंदिर का भंडार भी अन्न से भर गया फिर राजा गालू माधव ने वो वचन भी निभाया जो उन्होंने सूपकार को दिया था सूपकार जी मैंने वचन दिया था आपके सम्मान में कोई कमी नहीं रहने दूँगा आज से आपको मेग माल्या सुवार कहा जाएगा और इस उतकल प्रदेश पर उपकार करने के लिए एक उपहार देना चाहूँगा धन्यवाद महराज हम एक्षमा कीजिए आरंभ में हमने आप पर संदेह किया किन्तु बस अब अमारी एक ही इच्छा है आपके सम्मान में प्रभू के महाभोग में एक और व्यंजन सुवार पीट जोड़ा जाए मेरा एक और निवेदन है मुझे वहाँ ले चलिए जहां से देवराज इंद्र ने प्रस्थान किया था आईये महराज यहीं इंद्र देव ने वर्दान दिया था मुझे और उसके पस्चात वो स्वर्ग लोग चले गए यदि यहीं से स्वर्ग की आत्रा अरंभ होती है तो यहां स्वर्ग द्वार का निर्मान होगा और कालांतर तक यह स्थान अत्यंत महत्वपून रहेगा क्योंकि मुझे विश्वास है देवरा जिंद्र यहां प्रभु जगदनात की लीला और उनकी इच्छा से ही आये होंगे इसलिए स्थान से प्रभु के आशिर्वात से ही यहां से स्वर्ग की आत्रा की जा सकती है मैं यहां स्वर्ग द्वार के निर्मान का आदेश देता हूँ शंक्रम संद धतिंकरेस्त्रे नयानामसरवांग भुशा प्रितां उस दिन की बाद से स्वर्ग द्वार का विशेश महत्व है स्वर्ग द्वार के सामने जहां प्रिथ्वी और महोदादी सागर एक दूसरे से मिलते हैं वहां अश्नान करने से पुरी की तीर्थ यात्रा पूर्ण होती है और स्वर्ग द्वार के निकट अंतिम संस्कार होने से स्वर्ग की यात्रा आरंभ होती है अध्भुत प्रभु की लीला उनके कृपा अपरम पार हुष टो हुष था व हुष पर और हुष ईयोप हुष झाला है हुष और हुष धberg च。 छिर्को हुष ऑ तर्ली assistir K我有 को पूत्री है कि तो माता वो वानर वो सारा महाभोग खा जाएगा तो क्या हुआ पुत्र इनकी आगमन के आशा में मैं अधिक महाभोग लाई हूँ मैं इन्ही की तो प्रतिक्षा कर रही थी मुझे परोसने दो सुन्दरी माधवी जन्र सहोदरी है ममाए मुनि गण वन्दित मोक्ष प्रदायनी वंजुल भाशीनी बेदनु ते पंकज वासीनी देवसु पूजित सद्गुन वर्शीनी शांतियु ते जै जै है मधु सुदन कमिनी आदि लक्ष मी परिपालया माँ किर समोत भव मंगल रूपीनी मंत्र निवासीनी मंत्र नुते मंगल दायनी अंभुज वासीनी देवगणा शृत पाजयुते जै जै है मधु सुदन कमिनी आदि लक्ष पूजित सद्गुन वानर तो नहीं थे सत्य है वो असाधारन ही है वो प्रभु के भक्त और सेवक महाबली हनुमान जी है मैं प्रती दिन उनके लिए महाबोग यहां लेकर आती हूँ क्योंकि महाबख्त हनुमान जी का विशेश संबंध है स्थान से कि मुझे ग्यात है आप से पहले एक सर्जन भी आये थे यह तभी उन्होंने मुझे मंदिर के बारे में सब कुछ बताया कि मंदिर निर्मान के कारे में प्रभू हनुमान जी ने बल देकर महाराज इंद द्युम की सहायता की थी प्रभू हनुमान जी का विशेश संबंध इस मंदिर से बस इतना ही नहीं था प्रभु जगनाद जी के मंदिर की सुरक्षा और पवित्र ताहेतु वो इसका ध्यान भी रखते हैं कि यहाँ वही भक्त पहुंच सके जिनकी प्रभु के प्रती सची श्रधा, भक्ती और मिश्ठा है और ऐसा करने के लिए उन्होंने स्वयम को बेडियों में बांधा जाना सुविकार किया जिसकी कारण उनका नाम पड़ा बेडी हनुमान बेडी हनुमान? विश्वास नहीं होता महाबली हनुमान जी को कोई बेडी में बांध सका? मन की जिग्यासा ही जीवन का प्रकाश तंभ है और यही जिग्यासा तो भक्त माधवदास के मन में भी थी जिन्हें स्वयम माता लक्ष्मी और देवी सुभद्रा साधारन मनुष्य भेश धारन कर प्रभू कथा सुना रही थी महाबली हनुमान और बेडियों में? ये कैसे संभव है? कौन था वो? जो स्वयम हनुमान जी को बेडियों में बांधने का सामर्थे रखता था प्रभू के इस मंदिर की स्थापना में आरम से हनुमान जी की विशेश क्रेपा और मार्द शन रहा है मंदिर निर्मान से लेकर मुर्ति निर्मान तक उन्होंने समय समय पर सुझाव दे यदि ये कथा नहीं सुनी तो प्रभूश्री जगनाची की कथा पूर नहीं होगी उनकी इस कथा के लिए आपको समय निकाल नहीं होगा तुमने उचित कहा पुत्र भक्त के परिचय के बिना भगवान का परिचय भी अधुरा ही है और अब हनुमान जी को भोचन देने के बाद हमारे पास कथा कहने का समय है है न अवश्य तो सुनो भईया मेरे मुख से बेड़ी हनुमान की कथा सुनो आओ बैठाओ इस कथा का आरम नील चक्र रक्षा की कथा से होता है महराज इंद्रद्यूम और महरानी गुंडेचा के जीवनकाल के कुछी समय बाद अती विशाल महान महोदाती महासागर में प्रचंड तुफान आने लगा ऐसे महासागर का स्वभाव ही होता है उग्रता उस समय ऐसा लग रहा था जैसे उनकी उग्रता किसी कारण बश परकाष्टा पर थी और किसी विशेश प्रयोजन से ही प्रेरिक होकर वो महासागर आगे बढ़ रहा था विशेश प्रयोजन किन्तो सागर का कोई विशेश प्रयोजन कैसे हो सकता था जब भगवान इतने निकट हो तो किसी का भी मन होगा उनके चरण स्परश करने का और सागर भी यही चाहते थे किन्तो उससे तो जगनाजी पूरी मंदिर तक पहुशने का मार घेबादेत हो जाता किन्तो महासागर की इस विवार से एक गंभीर समस्या उत्पन हो गई थी जैसे जैसे सागर मंदिर के निकट आने का प्रयास करते पूरी क्शेतर में बड़े तूफान आते जिसके कारण नील चक्र पर संगटा रहा था और ऐसा लगने लगा था जैसे वो मंदिर से नीचे गिर जाएगा क्या महाबली हनुमान आए चक्र रक्षा के लिए सागर के आचरण से अनभिक्य जगनाथ जी पूरी में प्रभु दर्शन के बाद महाबक्त भक्ती सागर में ऐसे डूबे कि अपने आराथ ये प्रभु श्री राम के ध्यान में ही खो गए उन्हें तो तूफान का आभास भी नहीं था श्री राम सेता राम सेता राम सेता राम राम श्री राम सेता राम सेता राम सेता राम राम वीर है रखो वीर है रण धीर मेरे राम है तीन बंधू कंज लो चन कोटी उनके नाम है श्री राम सेता राम सेता राम सेता राम राम किन्तू प्रभू के नील चक्र को सुरक्षित रखने का सामर्थ एक मात्र हनुमान जी में ही था इसलिए उनकी सहायता की आवशक्ता थी क्योंकि तूफान थम नहीं रहे थे और तीवर होते जा रहे थे तब तो फिर किसी को हनुमान जी के पास जाकर उन्हें ये बताने की आवशक्ता थी किन्तु जब भक्ते की तंद्रा में हो तो उन्हें उनके ध्यान से बाहर लाने वाला कौन था प्रभु की कारे का उनकी इच्छा पूर्टी का माध्यम तो उनका एक भक्त ही हो सकता है तो उस समय जो असंख्य भक्त जगनाथ जी पुरी धाम यात्रा पर आये थे उन्ही में से एक थे वो योग्य भक्त जहां सभी अन्य यात्री तूफान से भयभीत होकर विचलित हो भगवान के दर्शन से वंचित हो रहे थे वही एक भक्त था जो विचलित हुए बिना सभी कटीनाईयों का सामना करते हुए प्रभू के मंदिर की ओर बढ़ रहा था भाईया लगता है कि प्रभू की इच्छा नहीं है कि हम उन तक पहुँचे तब ही ये तूफान आया है जब प्रभू का बुलावा ही नहीं आया तब भला उनके दर्शन कैसे होंगे आओ भाई लॉट चलो यहां से प्रभू की इच्छा है तो कुछ भी असंभव नहीं यहां तक आया हूँ तो प्रभू की ही इच्छा है अब तो उनके दर्शन करके ही लौटूंगा कौन थे महानभक्त श्री संथ जै प्रभू जगनाद जै प्रभू जगनाद धन्य हुआ आज आपके दर्शन पाकर मैं धन्य हुआ अहू भाग्य मेरे ये कैसा दुर्भाग्य है मेरा जो आज में प्रभू जगनाद ची के दर्शन करने चला आया ये क्या कह रहे हैं प्रभू के दर्शन से तो दुर्भाग्य भी सौभाग्य बन जाता है अरे कैसा सौभाग्य भाईया यहां तो प्राडों पर ही संकर्चाया हुआ है हाँ भाई प्रभू की शरण में आये हैं कुछ नहीं होगा आमें प्रभू के दर्शन के लिए आये थे तो उन पर विश्वास रखिए प्रभू कभी भी अपने भक्तों को ख्षती नहीं पहुशने देंगे अता चिंता छोड़कर प्रभू की पूजा कीजे भजन गाईए उनका अब यह कैसी भायावेद होनी थी सुनो सुनो मंदिर का नील चकर भी गिरने वाला है यहां से करने का उपाई तो खतना होगा हाँ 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 हमें यहां से चलिए चाहे रुचे कि पहरा हूँ है चिंता की कोई बात नहीं है प्रभू हमारी सुरक्षा कीजे प्रभू नील चकर को लेकर तो मैं भी चिंतित हूँ यह उचित नहीं नील चकर को गिरने से रोपता होगा आईए आईए आप सब इस नील चकर को गिरने से रोपने में मेरी साहाईता कीजिए आईए आप सब निकलो यहां से चलो यहां से कुछ भी हो जाये मेरे रहते इस नील चकर को धरती पर गिरने नहीं दूँगा कैसी मुर्खता ही ये नील चक्र के भार के नीचे कुछले जाओगे इस नील चक्र को रोक कर अगर मैं इसके भार से कुछला भी जाता हूँ तो मेरा सौभाग्य होगा नील चक्र विशाल ही नहीं अती भारी भी है तो फिर उसके गिरने को भला कोई एक मनुश्य अपने हातों से कैसे रोक सकता था यह आत्म विश्वास नहीं हाती विश्वास है नहीं पुत्र यह उस्मान भक्त की अडिक भक्ती थी यह कैसी विचित्र भक्ती थी का जानन? विचित्र नहीं, अद्भुत और अटूट भक्ती थी ये भक्त को भगवान पर जब पूर्ण विश्वास हो, तो वो ऐसा ही करते हैं और ऐसी भक्ती में अपार शक्ती होती है ये सत्य है, श्री संत स्वयम इतने भारी नील चक्र को नहीं थाम सकते थे किन्तु उनकी भक्ती की शक्ती को कोई नहीं रोग सकता था अरे, अरे मांसिक्सन तुलब भंगो गया इसका जब बुध्धी आएगी, तो स्वयम भाग निकलेगा यहां से प्रभु, आप अकेले ही संसार का भार वहन करते हैं तो क्या मैं आपके लिए इतना भी ना करूँ सभी मुझे मुर्ख समझते हैं तो समझे लेकिन आपकी भक्ती ही मेरे जीवन का परम धे है मैं अकेले तो इस नील चक्र को नहीं संभाल सकता लेकिन इसे धर्ती पर मैं गिरने भी नहीं दे सकता अगर ये नील चक्र गिरा तो ये स्वयम आपका अपमान होगा और आपके भक्तों को एक अनुचित संदेश जाएगा ये मैं कदा भी नहीं होने दूँगा इसलिए प्रभू मुझे बल दीजिए या मेरा मार्ग दर्शन कीजिए यदि भगवान के बिना भग नहीं तो भग के बिना भगवान भूपूर्ण नहीं भग श्रीशन इस कारे के लिए सबसे उप्यूप और योग्य भग कौन है ये तुम भली भानती जानते आते हैं संकट की इस घड़ी में संकट मोचन महावली भग्त शिरोमनी हनुमान जी और कौन लो भईया अब आ गई बुद्धी से तभी तो भाग रहा है यहां से अब बुद्धी आ गई है मुझे समझ गया हूँ संकट मोचन हनुमान जी ही हमारा संकट दूर करेंगे संकट मोचन महावली हनुमान जी मेरी सहायता कीजिए प्रभू के नील चक्र को संकट से मुक्त कीजिए भग्वन रक्षा कीज़े प्रभू रक्षा कीज़े प्रभू का भग उनका भजन गाते गाते रुक क्यों गया संकट मोचन महावली हनुमान जी मेरी सहायता कीजिए प्रभू के नील चक्र को संकट से मुक्त कीजिए भग्वन जेश्रीराम किरेम जेश्रीराम मुक्त प्र tendency खरो किरेम किरें किरें हुआ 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 मंदिर के नील चक्र को ठामने के लिए तुमने अपने अश्ट पुछ स्वरूप को प्रकट किया आज के बाद मेरे जगनात पुरी मंदिर के उत्तरी द्वार पर तुम इसी रूप में पूजे जाओ प्रभू ये भक्त तो बस आपकी भक्ती का प्यासा है आपकी सेवा करने के लिए ललायत है मैं वचन देता हूँ प्रभू आज के बाद मैं यहां आपके मंदिर का कवच बनूँगा किसी भी तूफान और किसी भी संकट को आपके जगनात पुरी मंदिर के निकट नहीं आने दूँगा कि अनुमानुमानु मानु तुम्हारे हृदय में मेरे लिए इतना प्रेम इतनी भक्ति है कि मैं रोकूंगा तो तुम तब भी नहीं रुकोगे कि इसलिए मैं तुम्हें आश्रवाद देता हूँ कि सफल अभभ भभू धन्यवाद प्रभू पुर्ण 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 अत्वा नहीं अब मुझे प्रभु कार्य के लिए जाना चाहिए प्रभु कार्य किन्तु वो तो संपन हो गया था ना गजानन नील चक्र की रक्षा तो उन्होंने कर ली थी किन्तु समुद्र को मंदिर पहुँचने से रोके विना उनका कार्य पूर्ण नहीं हुआ था ये हनुमान जी को भी ग्याद था किन्तु सागर तो अपने प्रयोजन में स्थिर थे वो तो तीवर गती से मंदिर की ओर बढ़ रहे थे किन्तु जब स्वयम संकट मोचन हनुमान मंदिर की रक्षा में थे तो वहां भला कैसा संकट तेष्विर आओ संसार में किसी भी कारे को संपन करने के लिए राम नाम ही पर्याप्त है इसलिए आप फिर आगे बढ़ने का साहस मत कीजिएगा प्रभू जगन्नाद जी की जै अब समुद्र आगे नहीं बढ़ रहे हैं तो मैं शीक्र जाकर प्रभू की आराध्न और उनके दर्शन कराता है जै श्री जगन्नाद जी प्रभू जगन्नाद जी की भत्ती भाव से दर्शन करूंगा प्रभू का आशिरवात प्राप्त करूंगा और शीगरी अपने इस्थान पर लोट जाऊंगा प्रभू जगन्नाद जी की जै प्रभू जगन्नाद जी की जै प्रभू जगन्नाद जी की अधिक समय मत लगाना यहां, पादुकाय मुल्यवान हैं, कहीं चोरी हो गई तो? प्रभु दर्शन में समय तो लगेगा न? शांत रहिए और पूजा करने दीजिए चलो भी, अब हो गई पूजा, भीड भी बढ़ रही है विचित रहे ये भक्त, इसके मन में पादुकाओं का ही ध्यान है चलो अब हो गई पूजा शांत रहना तो आपके स्वभाव में ही नहीं है पता नहीं किस खूटे से गडबंधन कर दिया पिताजीने मेरा पूजा तक शांती से नहीं करने देते चलिए पता नहीं इतनी देर में कोई और मेरी पादुकाओं पहन कर ना चला गया हो भगवान के मंदिर में ऐसा मो ये उचित नहीं इसे तो रोखना होगा मुझे देखा, मेरी पादुकाओं मेरे पाओं में नहीं समा रही है संभवता किसी ने चुरा लिया यहां से ये भी नहीं है व्यर्थी पूजा के समय में इतना समय नश्ट हो गया और मेरी नई पादुकाएं भी चोड़ी हो गई देखा ये पादुकाएं मेरी नहीं है संभौता बदल दिया किसी नहीं नहीं ये भी नहीं है शिग्रिता करने को कहा था मैंने तुमने एक बात नहीं मानी मेरी कोई और ले गया मेरी पादुकाएं वस्तुओं का कैसा मोह आज है कल नहीं रहेगी निर्मान मोहा जित संग दोशा अध्यात्म नित्या विनी वृत्त कामा दोयन दोयर विमुक्ता सुख दुख संग्याई गच्छंते मूड़ा पदम वयम तता अर्थाद जो मान और मोह से निवृत्त हो गए हैं जिनोंने संग दोश को जीत लिया जो अध्यात्मे स्थित हैं जिनकी कामनाएं मिट चुकी हैं और जो सुख दुख नामक दुवंदों से विमुक्त हो चुके हैं वो उच्छ पद को प्राप्त करते हैं और वो यहीं उसमें ध्यान लगाना चाहिए धन्यवाद ब्राह्मन देवता आपने मेरी आँखे खोल दी मुझे मेरी भूल समझ आ गई पादुकाओं में ही ध्यान लगा रहा और इनके मोह में मैं प्रभू के दर्शन भी नहीं कर पाया हम अभी भीतर जाकर उचित प्रकार से दर्शन करके आते हैं अम मैं भी दर्शन करता हूँ उस आगर तो फिर यहां पहुंच रहे हैं जै श्री राण सागर जी आप शान्त और स्थिर रहे हैं जिससे मैं मेरे प्रभू के दर्शन कर सकूँ धन्यवाद सागर जी तुम प्रभू से क्या मांग रही हो बहन मुझे तो महा प्रभू से मात्र एक बड़ा सा भवन चाहिए भवन का मैं क्या करूंगी बहुत बड़ा भवन है मेरे पास मुझे तो सुमित्रा जैसे मूलेवान आभूशन चाहिए सुभद्रा से अच्छे आभूशन है मेरे पास मुझे तो प्रभू से सिर्फ संतान चाहिए यह मंदिन में प्रभू के दर्शन के लिए यह आपस में वाकी उद्ध के लिए आई हैं पुजारी जी यह प्रभू के चरणों के पुश्प है ना तब आप मुझ पर एक कृपा कीजिए प्रभू के आशिरवात के रूप में यहां उपस्थित सभी भक्तों पर इनकी वर्शा कर दीजिए एक भी पुश्प यदि जोली में आ गया तो प्रभू की गर्पा पाने की कामना पूरी हो जाएगी जै श्री जगन्नात लो हमें तो पुश्प दिया ही नहीं भगवान ने हम यदि आशिरवात के भूखे हैं तो प्रभू भी भक्ती के भूखे हैं और जो भक्त उनकी भक्ती की भूख को शान्त करता है उन पर उनकी विशेश करपा होती है किन्तु आपने क्या किया आई तो थी भक्ति और दर्शन करने के लिए और उसके स्थान पर आप अन्य बातों में उल्जी रही इसी लिए तो आप प्रभु की विशेश करपा से वंचित रह गई कामनाओं का कोई भी अंत नहीं यदि हम इश्वर को कुछ कहते हैं तो हमें भी उनकी सुननी चाहिए जब आप सब लोग प्रभु की बात ही नहीं सुन सकती तो आशीरवाद की कामना कैसे कर सकती है सागर जी तो पुनाओग्र हो रही हूँ समुद्र जी मैं अभी तक एक बार भी प्रभु के दर्शन नहीं कर सका आप एक बार मेरे प्रभु के दर्शन तो करने दीजिए वैसे ही वहाँ पर आने वाले यात्री मेरा ध्यान भटका रहे हैं इसलिए आप तो शांत रहिए इस बार प्रभु के दर्शन अवश्य करूँगा मैं पुजारी जी धान बहुत है मेरे पास उसमें से मैं आपको भी दूँगा बस मेरे अस्वस्थ पिता जी के लिए मोक्ष के द्वार खोल दीजे ये कम है तो मेरे भवान आईए मैं आपको धन से तोल दूँगा किन्तु आपको मेरे पिता जी को सरलता से मोक्ष दिलाना है कैसी मुर्खता हीए धन देकर पिता के लिए मोक्ष मुल लेना चाहता हीए ये लिजे पुजारे जी स्वण का अमूल लिहार है किन्तु कुछ कीजिए मेरे पिता जी को कुछ हो उसके पहले आप प्रभु की पूजा करके इनके लिए स्वर्ग के द्वार खोल रीजे जहां प्राण वायू की आवश्यक्ता है वहां धन का कोई लाब नहीं कितना भी धन दे दो ना तो तुम अपने पिता के लिए अधिक सांस मोल ले सकते हो और ना ही उन्हें मोक्ष दिलवा सकते हो बस मोक्ष पाने का तो एक ही उपाए है वो है भक्ती भक्ती ही प्राण वायू है यदि आप हिर्दय में भक्ती रखकर प्रभू का नाम लेंगे तो हिर्दय में प्राण वायू का भी संचार होगा हरियो हरियो आप भक्ती भाव से शंको बजाईए आप स्वस्त भी होंगे और प्राण वायू के मार्ग में कभी भी कोई कमी नहीं आएगी आप प्रभु जगनाथ जी का नाम लेकर बजाईए अवश्य बजेगा जय प्रभु जगनाथ जी अद्भुत पिता जी कुशल हो गए शमा करें ब्रहामन देवता मैं पैसों के बल पर भक्ति मोल ले रहा था आप मेरे नहीं प्रभु के चरणसपर्श करके उनसे शमाय आजना करें उनके दर्शन करने आय हो वत्स और वो ही मोक्ष प्रदान कर सकते हैं जिस प्रकार जीवित रखने वाली स्वांस को मोल नहीं लिया जा सकता वैसे ही मोक्ष प्राप्ति का कोई भी सरलमार्ग नहीं ह महान भक अपनी सेवा भक्ती से नहीं जुकते श्री राम भक्त हनुमान जी सभी भक्तों का मार्दर्शन करने लगे जबकि उन्हें स्वयम प्रभु का दर्शन नहीं हुआ यही तो उनकी महानता है जिनके सामने हम सभी नतमस तक है और जिस प्रकार वो सभी को ग्यान प्रदान कर रहे थे उससे कुछ महान होने वाला था महाभथ हनुमान जी ने ये सुनिश्चित कर दिया था कि उस दिन से कोई भी भग प्रभु के मंदिर आए तो वो बिना किसी भड़काओ के सची भक्ती के साथ वहाँ पहुँचे किन्तु ये कैसे किया उनोंने प्रभु यहां तो सभी भटके हुए हैं एक-एक को समझाना तो असंभव है अब आप ही कोई मार्ग दिखाईए मंदिर में होने पर भी ये सभी लोग विकारों से ग्रस्त क्यों है यहां तो इनके मन में किवल एक ही विचार होना चाहिए प्रभु की भक्ति का कामदेव यहां जो घट रहा है तो उसके पीछे कामदेव ही है कामनाओ से मुक्ति ही सच्चे अर्थ में प्रभु का दर्शन है व्यक्ति का मन कामनाओ से ग्रसित हो तो प्रभु मिलकर भी नहीं मिल पाते संकट मोचन ने संकट को पहचान लिया था उन्हें कामदेव की उपस्थिती और उसका प्रभाव स्पष्ट दिखाई दे रहा था हनुमान जी ने ये ठान लिया कि उन्हें मंदिर के ख्षेत्र को कामदेव से मुक्त करना होगा और अब हनुमान जी जगन नाच्ची पुरी आने वाले सभी भक्तों को कामना रहित करने जा रहे थे आप जो भी कर रहे हैं किरपा करके उसको रोप दीजिए और आप यहां से प्रस्थान कर जाईए एक साधारन ब्रामन भला मुझे कैसे पहचान सकता यह सब क्या है आप कौन है ब्रामन देवता श्रद्धा भक्ति और समर्पन मंदिर के प्रांगण में केवल यही भाव होना चाहिए किन्तु ये सब कामनाव के विकार से ग्रस्थ हैं जो कदापी नहीं होना चाहिए इसलिए आप से आग रहे इस पवित्र स्थान को अपने प्रभाव से मुक्त कीजिए कामदेव बस मुझे चेताबनी देने वाले आप होते कौन है मैं यहां से क्यों जाओ वो भी एक साधारन व्राम्मन के कहने पर गदापी नहीं मैं साधारन व्राम्मन हूँ या आसाधारन इसका ध्यान करने के स्थान पर आप ये सोचिए कि पुरी धाम बड़ी कटनाईयों के बाद जगत स्थान के लिए अलोकिक से लोकिक धाम बना है यदि यहां भी काम से ग्रस्थ होकर दूशित भावनाव के साथ भक्त यहां आएंगे तो भला प्रभु का आशिरवात कैसे पाएंगे यही तो मेरा कार्य है किसी को अपने मन में भाव नहीं लाने है तो ना ला इसका चुनाब तो प्रतेक व्यक्ति स्वय कर सकता है और इश्वर नै इसी काम के लिए मुझे रचा है इसी परकार प्रकृति को आगे बढ़ाने मैं सहीयोग देता हूँ मैं अवश्य कामदेव इस संसार को आपकी आवश्यक्ता है किन्तु प्रतेक स्थान पर नहीं ये तो मंदिर है अर्थात इच्छा और कामनाओं से दूर एक ऐसा स्थान जहां केवल भगवान का वास होता है और यहाँ पर सभी का ध्यान एक मात्र इश्वर पर ही लगना चाहिए तो मैंने कब किसी को रोका है कोई अपने मन से हुलजना नहीं चाहे बनाओ जे ये तो आपको भी क्यात है कल्यूग में काम विकारों का बड़ा प्रवल प्रभाव है इसलिए प्रभु के इस्थान को छोड़ कर आप कहीं और चले जाए यहाँ पर प्रभु के भक्तों को अपने प्रभाव से मुक्त रहने दीजिए किन्तु मैं आपका आदेश क्यों माना आदेश नहीं ये तो बस मेरा आपसे अनुरोध है किन्तु मुझे तो ये अनुरोध नहीं लगता आदेश ही लगता है मैं आपके आदेश को नहीं मानने बाला मैं यहीं रहूँगा आपका जो मन में आए आप कीजिए आप तो मेरी लिए अन्न कोई और उपाय नहीं छोड़ रहे मैं तो आप पर बल प्रयोग भी नहीं करना चाहता अच्छा तो तुम मुझे युद्ध के लिए चुनौती देना चाहते हो किन्तु मुझे रोपना है तो वहीं करना होगा अगर आपने मुझे पराजित किया तो मैं धाम चोड़के सदैब चला जाओ किन्तु अगर मैं अपने वानों से आपको प्रभावित कर सका तो मैं सदैब इस धाम नवास करूँ कामदेव आप एक बार पुनह विचार कर लीजिये आप मुझे अपना कारे करने से नहीं रोप सकते हनुमान जी मैं अभी भी अपनी चुनौती पर आडिग हूँ मेरे वानों के प्रभाव से कोई नहीं बच सकता उचित है फिर मुझे आपकी चुनौती सुईकार है तो फे प्रथम बार आप ही कीजिये हनुमान जी तो क्या रामभक्त हनुमान भी कामदेव को नियंत्रित नहीं कर पाए? अभी तो युद्ध आरंबही हुआ था पुश्पदंत जी रामभक्त हनुमान कामदेव के समक्ष मात्र महाबली नहीं अपितु रामभक्त हनुमान थे अतह ये युद्ध अस्त्रों की शक्ती से नहीं भक्ती की शक्ती से लड़ा जाने वाला था अब मेरी बारी है हनुमान जी मेरे दिव्य पांच वानों से आज तक कोई सुरक्षित बच नहीं पाए आप भी बच नहीं पाएं और मैं सदैर इस धाम में पास करूँ गरूँ उत्मादन वान जिवान शरीर में उत्तेजना उत्पन कर कामना को जागरित करता है यह मेरे पांच वानों में से प्रथम और अजूक वान है इसका कोई काट नहीं अब भर बांड का काट है प्रभू श्री राम नाम का बांड जै श्री राम असंभव अभी चार वान शेश है हनुमान जी जोशन वान यह वो वान है जो शरीर में कामना को अग्रसर करता है जै श्री राम अपन वान आप मेरे दो वानों को नश्ट करने में सफल हुए हनुमान जी अगर यह मेरे तीसरा और सर्व शक्ति शाली वान है इसको आपके गदा भी नहीं रोक पाएगी मैं आपको फिर कहता हूँ अभी भी समय है आप लोट जाएए नहीं तो प्रभु शरी राम का नाम लेते ही आपका यह अती बलशाली बान भी व्यर्थ हो जाएगा जै श्री राम अभी दो बान शेश है हनुमान ची अपना बचाप कीजिए सम्मोहन बान जहाँ प्रभु शरी राम का नाम वहाँ गदा का क्या काम जै श्री राम स्तंभन बान लिवान छोड़ते ही आप स्तंभित हो जाएगे फिर अपने मुख से आप प्रभु शरी राम जी का नाम भी नहीं ले पाएगे अब मेरे सर्व शर्व शर्व शाली काम बंद से आप स्वें को नहीं बचा सचा सकते लेका हरमान जी आप मेरे स्तंभन में आही गए जै श्री राम जै श्री राम मेरे सभी बाणों को आपने नश्ट कर दिया हनुमान जी ऐसा तो आज से पहले कभी नहीं हुआ था आज से पहले और आज के बाद भूत में भी वर्तमान में भी और भविश में भी जहां हनुमान है वही प्रभु श्री राम का नाम है भक्त अनुमान को प्रभु श्री राम का नाम लेने से कोई भी नहीं रोक सकता कामदेव आपके सभी बान तो नश्ड हो गए कामदेव किन्तु अभी मेरे सभी बान सुरक्षित हैं क्यूंकि मेरे तो रोम रोम में प्रभु श्री राम का वास है श्री राम सीता राम सीता राम सीता राम सीता राम राम आपने सरवता उचित का अनुमान जी उटसे भूल हो गए मैं भूल गया था कि भक्ती भाव से बड़ा कोई भाव नहीं एक भत को मंदिर में भक्ती के अत्रिक तोर किसी भाव के साथ नहीं जाना चाहिए मुझे एक शमा करदीश है मैं वचन देता कि मैं आज के बाद इस धाम में कभी लोट के नहीं हूँ और जो भक्त आपकी पूजा करेगा मैं सदा के लिए उन्हें किसी भी इस्थान पर अपने प्रभाव से मुक्त कर दूँ रभू जगनाद जी की ये मेरे मन में किस प्रकार का भाव आ रहा था मैं तो यहाँ प्रभु दर्शन के लिए आया हूँ अब प्रभु दर्शन के लिए जो भी इहां आएंगे काम विकारों से मुक्तो कर आएंगे भक्ति के पावन भाव से ओध प्रोथ होकर आएंगे और उनके मुख़ पर प्रभु का नाम होगा मुझे सागर्जी को रोकने फिर जाना होगा जय श्री राम जय जगनात अब मैं पीछे मुड़कर ही नहीं देखूंगा अन्यता फिर मुझे प्रभु के दर्शन की प्रवल इच्छा होगी मैं प्रभु के मंदिर जाने से स्वयम को रोक नहीं सकूंगा प्रभु इस भक्त का मन नहीं मानता रह रहकर आपके दर्शन करने की इच्छा से बिचलित हो रहा हूँ मैं और इधर ये समुद्र जी जो हैं वो अवसर मिलते ही तूफान खड़ा कर देते हैं तो प्रभु इस बार मेरे स्थान पर आप ही आजाए और इस भक्त को दर्शन प्रदान करके त्रिप्त कर दीजिए प्रभु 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 मुझे दर्शन दीजिए दर्शन दीजिए मुझे प्रभु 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 मुझे दर्शन दीजिए दर्शन दीजिए मुझे प्रभु प्रभु ये मेरे कर्तव के लिए आवश्यक है प्रभु आप अपने इस भक्त की ये छोटी सी छातों पूहण कर दीजिए भगवान कभी अपने सचे भग की गुहार को नहीं डाल सकते हैं उचित है तुम जैसा चाहते हो मैं वैसा ही करूँ किन्तु महाबली हनुमान को कोई बेड़ी कैसे बांच सकती है प्रभु यदि आप बंधन में बांधेंगे तो एक साधरन सा धागा ही परयाप्त है बस आप प्रभु उस पर नाम नाम लिख दीजिए किन्तु महादब दीजिए शणवड़ किन्तषय किन्त प्रभु जैसे बढमने में बस आयाए बांगे जाए किन्त उनी किन्त गे डिए रहां बवांब़ किन्त शर्वादाई तो एक उपन्स से नाम झारभु पैल किन्तष्चरणाफ़ कर दो कर दो कर दो दन्यवाद प्रभु भक्त हनुमान तुम्हारे लिए तो प्रभु कारही सर्वों परी है तो मैं तुम्हे वर्दान देता हूँ तुम सदा मेरे हृदे में रहोगो और उसके साथ जगनात मंदिर के प्रत्ये कण में वास करोगे तुम्हारे इस रूप को तुम्हारे इस रूख को बेडी हनुमान के नाम से जाना जाये गाएगा चान्खातारम गजंग श्यनम वैंग नाबं सुबेशं विश्वातारम गजंग सच्जम नेगवर्नम दृखामरम तुम्हारे दर्शन के बिना किसी भी भग की जगनात पुरी धाम की यात्रा पूर्ण नहीं होगी और जो भी यहां तुम्हारी पूजा गरेगा उसके जीवन के सभी संकट दूर हो जाएंगे धन्यवाद प्रभू, प्रभू धन्यवाद प्रभू, किन्तु मुझे आप से कुछ और भी चाहिए यदि आपकी आज्या होतों मैं मांग लू प्रभू, समुद्र देव बार बार आगे बढ़कर आपके पावन चरणों को ही इसपर्श करने का प्रयास कर रहे हैं प्रभू, आप इनकी इच्छा पूर्ण करने की कृपा करें प्रभू, आपन पत्रा, प्रश्मा प्रणाम प्रभू, कल्यान हो समुद्र देव मैं खोशना करता हूँ, सम्पूर्ण पूरी धाम मेरा ही है इसलिए, यदि कोई मेरे मंदिर तक ना भी पोहुच सके तो भी, यहां आपके तटकी मिट्टी के स्पर्श मात्र से वो मेरा आशिश राप्त कर सकता है इस मिट्टी का स्पर्श मेरे चरन स्पर्श के समान ही है था धन्या हो गया प्रभू, आज मैं धन्या हो गया तो ये थी बेड़ी हनुमान की कथा अर्थात रामभक्त हनुमान की निस्वार्थ और निश्चल भक्ती की कथा जिससे प्रमानित होता है महावीर महावली हनुमान जी के अपार बल का आधार शारिरिक बल से अधिक उनकी भक्ती है इसलिए यदि कोई कभी उन्हें रोक सकता है तो वो है एक मात्र प्रभूश्री राम के नाम का बल अध्बत माता, इसलिए भक्त शिरोमणी है महान भक्त महावली हनुमान हाँ पुत्र, किन्तु हनुमान जी का कारे अभी संपन नहीं हुआ था बेडियों में बंद कर हनुमान जी सागर को रोकने के लिए अवश्य खड़े थे किन्तु अभी एक महत्वपूर्ण कारे करना शेश था किन्तु अन्य महत्वपूर्ण कारे क्या था माता सागर ने तो मंदिर के ओर बढ़ना रोक दिया था ना सागर तरंगों का प्रभार रुका था तुफान थमा था किंटु कुछ और भी था जो प्रभु श्री जगनात को कष्ट पौचा रहा था और उसे भी रुकना ही था किन्तु प्रभु स्वयं भी ऐसा नहीं कर पा रहे थे प्रभु नहीं कर पा रहे थे हाँ भाया और एक रात उनकी दुविदा और बड़ी उसी रात स्वयं देवश्री नारत भी जगनाथ जी पूरी के मंदिर पधा रहे थे श्री मनहरी नारायन नारायन लक्ष्मी नारायन हनुमान जी समुद्र देव आप कितना भी प्रयास क्यों ना कर लें किन्तु मैं तो यहीं पर खड़ा रहूंगा ना स्वयम यहां से हटूंगा और ना आपको आगे बढ़ने दूंगा जगनात जी प्रभू की जैस प्रणाम देवर्शी नारद मेरा भी प्रणाम स्विकार कीजिए अंजनी नंदन हनुमान जी भगवान के प्रति आपकी इस सेवा भाव को देख कर कभी-कभी मेरे मन में इर्शा के भाव प्रकट हो जाता है हनुमान जी मैं तो केवल प्रभू का नाम जाबबर कर सकता हूं किन्तु प्रभू की सेवा का उसर तो केवल आपी को प्राप्त होता है नुमान जी और प्रभू की प्रति आपकी भक्ती का क्या कहूं देखिया न प्रभू की सेवा के लिए आपने अपने आपको पान दिया है नमन है आपकी भक्ती को आपके त्याग को इसमें त्याग कैसा देवर्शी? प्रभू की सेबा तो मेरे लिए परमानन्द है, वही तो मेरे जीवन का उद्देश है, वही तो मेरे लिए परम सुख है देवर्शी नारद, किन्तु आप यहाँ, इतनी रात्री में अनुमान जी, आप तो जानते हैं कि प्रभू का यह धाम मेरे रदय के अत्यांत निकट है, और सदा मैं प्रभू के दर्शन के लिए व्याकुल रहता हूँ, इसलिए सदा की समान आज भी मुझसे रहा नहीं गया, और प्रभू के दर्शन के लिए रात्री को यह आ गया नारज जी किन्तु यह तो प्रभू के विश्राम का समय है जानता हूँ, आप व्याकुल ना हो यह, प्रभू और आप के लिए मैं कठिनाईयां प्रस्तुत नहीं करूँगा रात्री भर मंदिर के बाहर प्रतिक्षा करूँगा और फिर भोर में उनके प्रत्थम दर्शन प्राप्त करूँगा तुरुप्त हो जाओंगा और चला जाओंगा नारायन नारायन प्रभूशी जगनाजी को मेरा प्रणाव श्री मन हरी नारायन नारायन श्री मन हरी नारायन कैसी द्वनी है ये? कहां से आ रही ये द्वनी? खताचित भीतर से? नारायन नारायन ये किसकी परच्छाप है? इस समय जब प्रभू भीतर विश्राम कर रहे है और मैं स्वयम उनका महान भक्त बाहर खड़ा हूँ ताकि प्रभू के विश्राम में कोई शती ना है और बीतर कोई है जो प्रभू के विश्राम में ऐसा दो सहास कौन कर सकता है? बीतर जाके देखना होगा बीतर जाओंगा यदि प्रभू ब्रभू मुझे क्षमा कीजे मैं बीतर आ रहा हूँ प्रभू नारायन नारायन प्रणाम प्रणाश बहन सुबद्रा और भईया बलबद्र सो रहे है उनकी निद्रा भंग नहीं होनी चाहिए अन्यथा दाओ का क्रोध तो आप जानते ही है हाँ वो तो मैं जानता हूँ किन्तु मैं ये जान नहीं पाया कि आपका विश्राम का समय है और आप ऐसे टहल क्यों रहे है क्या बताओं लंबी कथा है और बहुत बड़ी व्यथा है जगत के नात को व्यथा संसार की पीड़ा हरने वाले तो कान लगा कर सुनने का प्रयास कीजिए क्या हुआ? कुछ सुना? कहां? सागर तरंगों की दोनी इतनी तीवर है कि कुछ सुना इनी दे रहे अब समझ में आया कि मैं क्यों नहीं सो रहा दिन भर के क्रिया कलाब के बाद जब मैं विश्राम करने जाता हूँ तो सागर की तरंगों की ये ध्वनी मुझे सोने ही नहीं दे कितना ही नहीं देवी लक्ष्मी के साथ शान्ती से बैठने का अवसर भी प्राप नहीं होता मुझे आज तक तो मैं धीरज रख के ये सब सहता रहा किन्तु आज लगता है मुझसे बहुत बड़ी भूल हो कई इसके मुझसे आज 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 माँ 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 चिंता मत कीजिये देगे ये तो केवल सागर की तरंगों की ध्वनी आपके पिता जी समुद्र देर कदाचत विश्राम शब्द से परिचित ही नहीं इसलिए तो रात में भी गतिशीन रहते हैं हाँ स्वामी तरंगों की ध्वनी सुन ऐसा लगता है जैसे वो यही है हमारी निकट आईए कहीं और बैटते हैं स्वामी इस स्वर से विचलित हो रहे हैं रात्री में विश्राम के समय भी समुद्र देव विश्राम के साथ अपनी नासिका को विश्राम ही नहीं दे रहे हैं आईए देवी कहीं और चलते हैं मंदिर के प्रांगन में सागर से सबसे दूर है ये स्थान कदाचित आपको आपके पिताश्री समुद्र देव की उपस्तिती का आभास नहीं होगा यहां लगता है समुद्र देव ने ठान ही लिया है कुछ पल के लिए भी इस दिव्य शान्ती का अनुभव नहीं करने देंगे देवी मेरा ये अर्थ नहीं था नहीं स्वामी इस समय आपके कुछ भी कहने का कोई अर्थ नहीं ये भूल हुई है में साथ किन्तु प्रभू इसका समाधान तो सरल है आप प्रभू हैं आप स्वयम जा सकते हैं समुद्र देवता के पास इस समय मुझे अपनी नहीं अपी तो उनकी चिंता है वो क्या सोच रही होंगी क्या क्या उनका रोश्ट घटा होगा प्रभू ने क्या कहा मुझे उसकी चिंता नहीं मुझे तो प्रभू की चिंता है और प्रभू इसलिए व्यतित है क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि उनके शब्दों से आपके मन को ठेस पोचिए उनके शब्दों से नहीं देवर्शी मैं तो इस बात से आहा थो कि प्रति दिन यही होता है मंदिर में हमें एकांत नहीं मिलता क्योंकि वहां दाव भी है मंदिर के बाहर आते ही लगता है पिताजी समुद्र देव हमारे साथ ही है उनके स्वर के कारण तो प्रभू एक पल के लिए भी नहीं सो पाते जिस कारे को करने में हम अक्षम है उसमें आप चाहा कर भी क्या कर सकते हैं देवर्शी नारत आप जाए विश्राम कीजिए प्रणामाते सत्य एतनी द्वनी में प्रभू कैसे सो पाएंगे कुछ तो उपाए करना होगा किन्तु इस व्याखूल मन के स्पंदन को कैसे रोकू प्रभू की इस व्यता को कैसे रोकू जदि मैं महावली हनुमान होता तो अपनी एक ही हुकार से जैसे उनके तरंगों को रोका था वैसे इस आगर देव को शान्त कर देता किन्तु यह सत्य है कि मैं अन्य और तो कुछ नहीं कर सकता लेकिन एक बार हनुमान जी के कान में प्रभू की व्यता पड़ी तो कोई और ही कथा बनेगी क्योंकि हनुमान जी वी अपने प्रिय प्रभू की व्यता हरे बिना नहीं रहेंगे नारायन नारायन क्या हुआ देवर्शी आप किस विचार में ऐसे शांत खड़े हैं आप तो प्रतीक्षा करने वाले थे ना भोर में प्रभू दर्शन के लिए किन्तु ये तो प्रभू के विश्राम का समय है तो क्या प्रभू अभी तक सोय नहीं देवर्शी क्या कारण है इसका उन्हें कुछ आवश्यक्त है क्या है मामल ये नुमार आप यहां बेडी यो में बंदे हुए हैं किन्तु इसका कोई अर्थ नहीं कोई लाब नहीं मेरे अनुसार तो आपका ये त्याग वियर्थ है वियर्थ है कैसे देवर्शी आप जो कहना चाहते हैं सपष्ट कहिये भक्त यहां कश्ट में है आप वहां बेडियों में जकड़े हुए हैं और वहां हमारे प्रभु जी ना लक्ष्मी जी के साथ समय बिता पा रहे हैं और ना ही मिश्राम कर पा रहे हैं। अगर मंदिर के निकट तो नहीं आ रहा है किन्तु उनकी ध्वनी मंदिर के निकट भी आ चुकी है और विश्णु वगवान के कान के निकट भी और उसी ध्वनी के कारण प्रभु विश्राम नहीं कर पा रहे हैं। प्रभु का कश्ट तो मैं नहीं देख सकता, परंतु मैं तो यहां बंधन में हूँ, यहां खड़े-खड़े मैं क्या कर सकता हूँ? देवर्शी? प्रभु कारे जब सामने हूँ, तो भक्त हनुमान को और कुछ दिखाई नहीं देता। फिर वो सब बाधाओं को मिटाने का उपाय ढूण लेते हैं और प्रभू का कारे अवश्य पूर्ण करते हैं तमुद्रदेव तो मंदिर के निकट नहीं आ रहे हैं लेकिन उनकी द्वनी जो है वो तो मंदिर के निकट भी आई है और प्रभू के कान के निकट भी आ चुकी है और यही तो कारण है कि प्रभू विश्राम नहीं कर पा रहे हैं मुझे ग्याद था कि हनुमान जी अवश्य कोई ना कोई हल निकालेंगे हे महावली हनुमान अब आप मुझे से क्रोधे क्यों है आपके कहने पर मैंने प्रभू की धर्ती के इस पर्ष से स्वयम को संदुष्ट कर लिया है अब तो मुझे पीछे मध्ध के लिए मेरे आदेश पर तरंगे भी होतनी शान्त है जित्ता उनके लिए संभाव है किन्तु उनकी ध्वनी वो तो शान्त नहीं है ना वो ध्वनी तरंगे मेरे प्रभू तक पहुँचकर उनके विश्राम में बाधा बन रही है प्रभू को निद्रा आ सके इसलिए आपकी तरंगों को उसकी ध्वनी को मध्यम होना अनिवार है समुद्र देव क्षमा करे प्रभू यह संभाव है ध्वनी के आने जाने के माध्यम तो पवन है जो मेरे नियंत्रण से बाहर है संभाव है पवन देव आपकी सहायता कर सके किन्तु हनुमान जी तो स्वयम पवन पुत्र है तो उन्हों नहीं क्या किया प्रभू फिर पवन पुत्र ने स्वयम पवन देव का आवाहन किया प्रणाम वायुदेव मुझे आपकी सहायता की आवश्यक्ता है कहो पुत्र कैसी सहायता चाहिए तुम्हें आपके माध्यम से प्रभू तक पहुचने वाले सागर तरंगों की धोनी प्रभू के विश्राम में बाधा डाल रही है आप इस ध्वनी को मंदिर प्रांगण में जाने से रोकिए श्री मंदिर की सीमा मेगनाद प्राचीर के आगे मत जाने दीजिए चमा चाहता हूँ पुत्र मैं इसमें आपकी सहायता नहीं कर सकता वायू तो बस ध्वनी का माध्यम है और ये तो वायू का सोभाव है जो स्वयम प्रभू ने निर्दहरित किया है उसे भला मैं कैसे बदल सकता हूँ किन्तु जहां निर्वात होता है वहाँ ध्वनी का कोई भी प्रसारण नहीं होता पुत्र यदि तुम मंदिर की सीमा में निर्वात की स्थिती उत्पन कर दो तो सागर की ध्वनी भी प्रभू के कानों तक नहीं पहुँचेगी मैं उसका प्रयास कर सकता था किन्तु इन बेडियों में बंधा हुआ मैं क्या कर सकता हूँ पुत्र ये बेडियां तो तुमने स्वेम बंधवाई है और प्रभुश्री राम के नाम की बेडियों को तोड़ कर तुम बाहर भी नहीं आपाऊगे ये मुझे ग्यात है किन्तु जहाँ प्रभुकारिय है वहाँ कोई भी बाधा तुम्हें नहीं रोख सकती ये भी ग्यात है मुझे हनुमान जी कोई उपाई तो सोचे मुझे विश्वास है हनुमान जी कि इस समस्या का भी हल आप अवश्य निकालेंगे कि ये भी तो प्रभुका कारिय ही है न और प्रभुश्री राम के नाम की बेडियों को तोड़कर तुम बाहर भी नहीं आपाऊगे ये मुझे ग्यात है किन्तु जहाँ प्रभुकारिय है वहाँ कोई भी बाधा तुम्हें नहीं रोख सकती ये भी ग्यात है मुझे तुम सदा मेरे हृदय में रहोगे और उसके साथ जगनात मंदिर के प्रतिये कण में वास करोगे श्री राम सीता राम सीता राम सीता राम राम वीर है रखु वीर है रण धीर मेरे राम है तीन बंधो कंज लो चन कोटी उनके नाम है श्री राम सीता राम सीता राम सीता राम राम जैसा की प्रभू ने हनुमान जी से कहा था मंदिर के कण कण में तुम्हारा वास है ये स्मरण करते ही हनुमान जी मंदिर के कण कण से प्रकट होने लगे और संपूर्ण मंदिर परिसर में कोला हल के विरुद्ध निर्वात का निर्मान कर दिया धर्म के पर आये हैं ब्रह्मान्द के भरतार श्री राम सीता राम श्री राम सीता राम राम श्री राम भद कृपाल है वो पापियों के काल है सर्व शक्ति मान दीनानाथ दीन दयाल है श्री राम सीता राम सीता राम सीता राम अजभूत जए श्री राम जए जगनाथ जए श्री राम जए जगनाथ